Welcome in diploma online class student. सबसे पहले हम देखते हैं आज कल जो लेक्चर में होमवर्क दिया था मैंने उसको, और उसके बाद अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। सबसे पहले देखिए, I hope आप लोग किए होंगे इस क्वेश्चन को। यदि किसी समांतर श्रेणी का पीवां पद ए तथा क्यूवां पद बी हो तो सिद्ध करें P plus Q पदों का योग। ठीक है, P plus Q पदों का योग, यहाँ पर आप लिख लेंगे P plus Q पदों का योग, P plus Q पदों का योग ये क्या होगा, P by 2 up into P plus Q by 2 into A plus B plus A minus B upon P minus Q होगा। ठीक है, ये चीज जो है आपको सिद्ध करना है। तो चलिए हम देखते हैं कि कैसे ये सिद्ध होगा। आप जानते हैं इसमें जो वर्क यानी कि किया जाएगा, सबसे पहली बात तो पीवा पद ए और क्यूवा पद बी दिया हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पर जो है प्रथम पद तथा सर्वांतर नहीं दिया हुआ है। अगर किसी श्रेणी में कोई भी फार्मूला हम अप्लाई करते हैं तो ये ध्यान देते हैं कि प्रथम पद तथा सर्वांतर वो दिया हो, अगर नहीं दिया है तो उसे हम मान लेते हैं। तो चलिए यहाँ पर चूंकि ए और बी ऑलरेडी दिया गया है इसलिए ए को प्रथम पद नहीं मान सकते, तो आप क्या करें, कैपिटल ए और कैपिटल डी मान सकते हैं या एक्स और वाई मान सकते हैं। चलिए एक्स और वाई मान लेते हैं हम। ठीक है, माना की श्रेणी का क्या लिखेंगे, माना की श्रेणी का प्रथम पद, श्रेणी का प्रथम पद एक्स तथा सर्वांतर y है। ठीक, तो जहां a और d आप यूज करते थे वहां x और y use करेंगे। ठीक है, तो अब देखिए यह कथनानुसार क्या दिया हुआ है कि पीवा पद a है तो TP equal to A है। ठीक है, तो अब यहाँ पर आप देखें TP क्या होगा, a plus यानी कि प्रथम पद प्लस होता है, तो प्रथम पद के जगह पर x आप माने हैं, x plus p minus 1 y, d के जगह पर क्या है, y है, इक्वल टू a, यह हो गया। ठीक, अब यहाँ पर आप देख रहे हो x और y जो है हमारे द्वारा माना गया है, इसकी वैल्यू हमें निकालनी होगी। तो चलिए हम इसको प्रथम इक्वेशन मान लेते हैं, first equation, this is the first equation. ठीक है, तो यहाँ पर अगर इंग्लिश मीडियम से आते हैं तो आप क्या लिखेंगे, let the first term, ठीक है, फर्स्ट टर्म, यहाँ प्रथम पद जरूर लिखिएगा, first term be x and सर्वांतर यानी कि कॉमन डिफरेंस भी y, ठीक है, ये इंग्लिश में आप लिख सकते हैं। तो T P equal to A and x plus p minus 1 y equal to a हो जाएगा। यह टी पी की वैल्यू हो गई। अब चलिए देखते हैं आगे क्या दिया हुआ है। T Q equal to b दिया हुआ है। Clear, T Q equal to क्या दिया हुआ, बी दिया हुआ है। तो टी क्यू क्या होगा, प्रथम पद यानी कि x plus n minus 1, तो यहाँ पर n की जगह q दिया हुआ है, q minus 1 और y यानी कि d के जगह y, ठीक है, इक्वल टू b। यह इक्वेशन सेकंड हो गया। अब देखिए फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन से हमें x और y की वैल्यू निकालनी है, यानी कि प्रथम पद और सर्वांतर की वैल्यू निकालनी है। ठीक है, तो हम समीकरण 1 से समीकरण 2 को घटा देंगे। समीकरण 1 से समीकरण 2 को घटाने पर, ठीक है, समीकरण 1 से 2 को घटाएंगे तो x plus p minus 1 y equal to a, यह फर्स्ट इक्वेशन यानी कि प्रथम समीकरण है, और x plus q minus 1 ये क्या होगा, plus q minus 1 y equal to b, यह आपका सेकंड इक्वेशन है। तो अब देखिए यहां से जब घटाएंगे तो नीचे के चिन्ह यानी कि बदल जाएंगे, परिवर्तित हो जाएंगे। तो यहाँ पर x और x cut जाएगा और होगा क्या, p minus 1 minus q minus 1, जब घटाएंगे तो आप p minus q y बचेगा और यहाँ पर a minus b हो जाएगा। ठीक है, तो y जो सर्वांतर है वो उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, y equal to a minus b upon p minus q, ये सर्वांतर की वैल्यू हो जाएगी। यहाँ पर a की y की वैल्यू आ गई। अब y की वैल्यू यानी कि सर्वांतर माने थे आप, यानी कि इसकी वैल्यू आ गई। अब देखते हैं y का मान समीकरण नंबर 1 में रख दो आप, y का मान समीकरण नंबर 1 में रखने पर, ठीक है, जब समीकरण नंबर 1 में y का मान रख दोगे आप तो ये क्या हो जाएगा, x plus p minus 1 y की जगह पर a minus b upon p minus q और यहां पर हो जाएगा a।
ठीक है, यहाँ पर a है, तो अब ट्रांसपोज कर दो इसे, यानी कि क्या करो, दूसरे तरफ पक्षांतर कर दो। पक्षांतर करने पर आपको क्या मिलेगा, x equal to a minus p minus 1 a minus b upon p minus q। अब जरा LCM ले लो और तब मल्टीप्लाई करके इसे सॉल्व करो आप, ठीक है। तो x a p minus q LCM में यहाँ पर ये मल्टीप्लाई हो जाएगा और सबका डिनोमिनेटर p minus q हो जाएगा, minus p minus 1 a minus b, ठीक है। अब जरा ध्यान दीजिए, आप इसे मल्टीप्लाई करके वैल्यू निकाल लीजिए, या एज it is आप रख देंगे तो भी यह जो है लास्ट में हमें मल्टीप्लाई करना ही पड़ेगा जब वैल्यू हम पुट करेंगे, ठीक है। तो थोड़ा सा देखते हैं, इसको सिंप्लीफाई करें तो क्या होगा, ठीक है। इससे पहले देख लेते हैं सिंप्लीफाई करके। तो यहाँ पर x equal to क्या हो जाएगा, AP minus AQ, और यहाँ पर अगर आप मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए माइनस पी है और माइनस 1, यानी कि AP हो जाएगा माइनस में, एंड क्योंकि ये माइनस मल्टीप्लाई होगा, डायरेक्ट मल्टीप्लाई करके ब्रैकेट खोलना है, माइनस PB और minus minus plus PB हो जाएगा, PB minus ए तो minus a minus plus a and minus b तो minus b minus minus plus और माइनस माइनस हो गया upon P Q, P minus Q ये हो जाएगा। यहाँ पर कटेगा क्या और क्या बचेगा ये देखिए, तो यहाँ पर AP से AP cut गया जो प्लस में है और ये माइनस में है, ठीक है, ये कट गया, यानी कि AP से AP आपने काट लिया, बी बी बचा माइनस ए क्यू और a plus b a minus b, तो x equal to क्या बचा, पी बी प्लस में है तो पहले लिख दो, या बी पी ऐसे लिखो माइनस ए क्यू और plus a minus b upon p minus q, ये वैल्यू ऑफ x हो गया, यानी कि प्रथम पद का मान निकल गया। अब देखिए प्रथम पद का मान निकल गया, तो अब हम क्या निकालेंगे, कहा क्या है p plus Q पदों का योग, तो p plus q पदों का योग कैसे निकालेंगे, आप जानते हो s p plus q ये होता है, और ये किसके बराबर होगा, p plus q by 2, 2a यानी कि 2x 2a, a की वैल्यू क्या है, x है, क्योंकि प्रथम पद आप क्या माने थे, x plus n minus 1, तो p plus q minus 1, क्योंकि पदों की संख्या p plus q है तो p plus q minus 1 और d के जगह पर y, ठीक है, यही वैल्यू था। अब चलिए हम लिखते हैं कि यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये p plus q by 2, 2x, तो 2 मल्टीप्लाई कर देंगे 2, और यहाँ पर जो x की वैल्यू है उसमें वो पुट कर दो 2, और यहाँ पर हो जाएगा bp minus a q plus p minus q upon p minus q, ये होगा, and plus p plus q minus 1, और यहाँ पर जो वैल्यू हो जाएगा y का, y जो दिया हुआ है a minus b upon दोनों मल्टीप्लाई हो जाएंगे p minus Q। देखिए y की वैल्यू हमारा a minus b upon p minus q, ये y की वैल्यू है, ठीक है। अब जरा हम इसको सॉल्व करते हैं, p plus q by 2, 2 से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है, 2 से जब आप मल्टीप्लाई कर दोगे तो यह 2 times B P minus 2 times a q plus 2p minus 2q यहाँ हो जाएगा, और यह हो जाएगा p minus Q, और यहाँ पर आप मल्टीप्लाई कर दो, इसको ब्रेक कर दो, p minus Q ये रहेगा, और यहाँ पर a से मल्टीप्लाई होगा a p minus plus a q and minus a, then b से आप मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है, b से मल्टीप्लाई करो minus b p minus b q and plus b, यहाँ ये हो जाएगा, ये ब्रैकेट बंद हो गया। चूंकि सबका एलसीएम या डिनोमिनेटर सेम है, आप उन्हें लिख लो एक साथ, ये p plus q by 2 ये हो जाएगा p minus q, यहाँ पर 2bp minus 2aq plus 2p minus 2q, और यहाँ पर देखते हैं हम ap plus aq minus A minus B P minus B Q और प्लस बी, ये पूरा एक साथ हो गया। अब जरा देखिए क्या कट रहा है इसमें से और क्या मिल रहा है, क्या घट रहा है। तो यहाँ पर कुछ यानी कि कंप्लीटली कटेगा नहीं, घट जाएंगे। तो यहाँ पर क्या मिलेगा ये आप देखें, p plus q by 2, इसी को अरेंज करना है। देखिए BP यहाँ पर है, BP यहाँ पर है, ये प्लस में है, ये माइनस में, 2BP minus BP यानी कि BP हो गया, एंड AQ minus में है, AQ plus में है, ठीक है। तो यहाँ से अगर आप देखिए, पहले आप AP को लिख लीजिए तो अरेंज करने में आसानी होगी। BP की जगह पहले क्या लिखिए, AP यहाँ पर एक बार है तो AP हो गया, फिर BP 2BP minus BP यानी कि प्लस BP हो गया, ठीक। अब जरा ध्यान दें, माइनस 2AQ और प्लस AQ, तो यह माइनस AQ हो गया और माइनस BP यहाँ है तो माइनस यानी कि माइनस BQ यहाँ है तो माइनस BQ ये हो गया। और इसके बाद यहाँ पर जो है आपके पास है 2PQ, तो PQ है यहाँ पर और यहाँ पर AB है, तो यहाँ पर minus plus 2PQ minus 2Q and यहाँ पर आपका आ जाएगा A and B, minus A और plus B upon P minus Q, ठीक। तो यहाँ पर ये चीज आ गया। यहाँ पर ध्यान दीजिए, यह A में यह AB है, ये क्या है A और B, not PQ, AB है। यहाँ पर AB आप लिखेंगे तो ये क्या हो जाएगा 2A और माइनस 2B। यहाँ पर 2A, 2P के जगह पर आप क्या लिखेंगे 2A minus 2B। ध्यान दें कि यहाँ पर जो वैल्यू है A plus plus A minus B है, तो यहाँ पर प्लस A minus B लिखेंगे। तो यहाँ पर जब ये चीज प्लस A minus 2B होगा, यहाँ से ये घट जाएगा, 2A में से A गया तो A हो गया प्लस में, और यहाँ पर B minus 2B में से B गया तो B हो गया माइनस में, ठीक है। माइनस A minus B यहाँ पर आएगा, ठीक है। तो यहाँ आपको इस चीज को ध्यान देंगे, P plus Q by 2 और इसमें से कॉमन हो रहा है, क्या कॉमन हो रहा है, p common हो रहा है, तो p यहाँ कॉमन कर लें, ये बचेगा क्या, a plus B, और यहाँ से माइनस क्यू कॉमन हो रहा है तो माइनस क्यू कॉमन कर लें और बचेगा क्या, a plus B। ध्यान दें, ये इन दोनों में p common हो रहा तो a plus B बचेगा, यहाँ से q common हो रहा तो माइनस क्यू कॉमन हो जाएगा, a plus B बचेगा और यहाँ ब्रैकेट में a minus B रहेगा ही और अपॉन p minus Q, ये होगा। अब चलिए एक स्टेप और आगे बढ़ते हैं हम और जल्दी ही ये फिनिश होने वाला है। A minus B, a minus b common ले लेंगे, a plus b, a plus b, a plus b common ले लेंगे तो क्या बचेगा, p minus Q यहाँ बचेगा और प्लस इसको इनके साथ अलग कर दीजिए, p minus Q के साथ इसे अलग कर दीजिए, एक स्टेप बच जाएगा आपका, ठीक है। यहाँ से इसको अलग कर दीजिए तो p minus Q के साथ ये डिनोमिनेटर हो गया और यहाँ ये चीज अलग है तो ये प्लस के साथ a minus b upon p minus q ये हो गया। तो देखिए ये चीज हमें प्राप्त हो गया, तो यहाँ पर है a minus b upon p minus q, लेकिन यहाँ पर यह जो है p minus Q यहाँ ऊपर भी है और p minus Q नीचे भी है, ये कट जाएगा, डिनोमिनेटर में ये कट जाएगा न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से, तो बचेगा क्या, p plus q by 2 और अपॉन यहाँ पर क्या हो जाएगा, a plus B बचा जो था वो लिख लेंगे a plus B and इसके बाद होगा plus a minus b upon p minus q। तो by this way you can complete this step and can prove this कि p plus q upon 2 into a plus b plus a minus b upon p minus q and it is proved। आप इस तरीके से इसे प्रूफ कर लोगे। तो यहाँ पर आपको प्रथम पद मान लिया आपने x और सर्वांतर y, तो आपको ये क्वेश्चन मिल गया। यहाँ से x और y की वैल्यू आपने निकाल लिया, x जो है प्रथम पद है जो कि यहाँ निकल गया, y की वैल्यू जो है जो सर्वांतर है यहाँ पर निकल गया। इन दोनों को s p plus q वाले फार्मूले में रख देना है और यहाँ से p plus q by 2 2x और p plus q minus 1 y के रूप में रख देना है और यहाँ पर ये की वैल्यू रख देना है, x की वैल्यू रख देना है। बस ये ध्यान रखिएगा, यहाँ पर p और q लिखा गया था जो कि a और b है, a minus b, और यह सिंपली आप सॉल्व कीजिएगा तो यहाँ पर यह एस पी प्लस क्यू की वैल्यू आ जाएगी, जो कि सिद्ध करने को दिया गया था वही है। ठीक है, तो अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अगला, और ये भी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो इसको बहुत ध्यान से देखिए, क्योंकि ये क्वेश्चंस जो है वह एग्जामिनेशन में बहुत ही अहम रोल प्ले करते हैं। कैसे? क्योंकि ये क्वेश्चंस जो है थोड़ा सा अलग आइडिया से लगता है, आपको यक्स और वाई दोनों निकालना पड़ेगा, आपको जो सर्वांतर और प्रथम पद है वो मानना पड़ेगा, और यहाँ पर ए चूंकि दिया रहता है तो बच्चे क्या करते हैं, वो जल्दी जल्दी में ए ही मान लेते हैं और डी मान लेते हैं, वहां पर कंफ्यूजन क्रिएट हो जाता है। ठीक है, और उसके बाद समेशन में भी यही चीजें कंफ्यूजन क्रिएट होता है, तो इसलिए यह काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। और एक तो प्रोसेस इसका बहुत ही अच्छा है सॉल्व करने के लिए, तो आप इसे जरूर ध्यान दें। और इसके बाद अगला क्वेश्चन जो है वो भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इस वीडियो को जरूर देखें और ये ध्यान रखें कि इससे पहले वाले जो लेक्चर हैं उनको कंटिन्यूअस देखेंगे तो ये काफी इजी लगेगा। ठीक है, ये जो है क्वेश्चन इजी लगेगा अगर आपने कंटिन्यूअस लेक्चर को देखा है। ठीक, तो आप वीडियो स्किप न करें, बल्कि इसको साथ साथ बैठ के लगाएं और क्वेश्चन जो है सॉल्व करें, और वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा अधिक से अधिक शेयर करें। ठीक है, क्योंकि आपके मोटिवेशन से, आपके जो है लाइक करने से कुछ और नहीं, मोटिवेशन जो है मिलता है, और उसे अधिक से अधिक जो है हम लोग वीडियो बना सकते हैं, और ये लगता है कि हाँ आप देख रहे हो, आप इसको समझ रहे हो। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए आते हैं। क्वेश्चन ये क्या कह रहा है भाई, यदि किसी समांतर श्रेणी का P1, Q1 और R1 पद का योग, ठीक, P, Q और R पदों का योग जो है क्रमशः A, B, C हो, तो आपको सिद्ध करना है। और वो क्या सिद्ध करना है, चलिए पहले क्वेश्चन लिख लेते हैं। यदि किसी समांतर श्रेणी के P, Q तथा R पदों का योग क्रमशः A, B तथा C है, तो सिद्ध करें यहां पर जो सिद्ध करना है a upon P R Q minus R plus B upon Q R minus P plus C upon R P minus Q और इक्वल टू 0। ये देखिए सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों में से एक है, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये। आप अगर इसको ध्यान दे रहे हैं तो ये इस क्वेश्चन में बहुत ही जो है कैलकुलेशन मेन फैक्टर बन जाता है, क्योंकि यहाँ पर किसी समांतर श्रेणी के P, Q और R पदों का योग क्रमशः आप लेते हैं A, B, C, ठीक है। तो अब वही चीज है कि प्रथम पद आप x मान लीजिए और कॉमन डिफरेंस आप y मान लीजिए, क्योंकि इसमें प्रथम पद और कॉमन डिफरेंस यानी कि first term and common difference नहीं दिया, प्रथम पद और सर्वांतर नहीं दिया हुआ है, तो आप उसे मान लेंगे। सोल्यूशन में आप देखिए यहाँ पर जो प्रथम पद है और सर्वांतर है हम यहाँ पर लिख रहे हैं, और उससे पहले थोड़ा सा इस क्वेश्चन को इंग्लिश में भी ट्रांसलेट कर दें जिससे कि इंग्लिश मीडियम के बच्चे भी इसे समझ लें। In any series P Q and R terms, sum of P, Q and R terms, sum of P, Q and R terms respectively A, B and C, then prove that A upon P into Q minus R plus B upon Q into R minus P plus C upon R into P minus Q equal to 0. So let us see that how to do. Then first of all आप मान लो कि प्रथम पद, माना कि प्रथम पद x तथा सार्वंतर y है, श्रेणी का प्रथम पद x तथा सार्वंतर y है। तो आप यहां पर जरा ध्यान दें कि क्या हो जाएगा, SP दिया हुआ a, ठीक है। आप यहां पर लिख लें SP equal to A, तो p by 2 2x, क्योंकि प्रथम पद अब x है, ये ध्यान रखिएगा, एंड सर्वांतर क्या है y, p minus 1 y equal to a। तो आप इसे क्या लिख सकते हो, तो यहां पर आप जो है लिख सकते हो कि 2a या 2x plus p minus 1 y equal to 2a upon p।
ठीक है, यह एक क्वेश्चन बन गया आपका। चलिए, तो यहां पर ये इक्वेशन बन गया। अगर चाहो आप तो इसे मल्टीप्लाई कर दो q minus are, तो q minus are से दोनों तरफ मल्टीप्लाई होगा, उसे ऐड कर लो, या तो उठाकर इसको इसमें पुट कर दो। ठीक है, तो अगर पुट करोगे तो 1/2 को यहां पर ना ट्रांसफर करके यहां पर ही रहने दो आप। ठीक है, जैसा आप चाहोगे, या तो आप इस LHS से प्रूफ कर सकते हो, RHS 0 आ जाएगा, या तो Q minus are इन दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर सकते हो। तो चलो हम LHS से ही प्रूफ कर लेते हैं, RHS आ जाना चाहिए। ठीक है, अब देखते हैं SQ जो नेक्स्ट है वो B है, X SQ क्या होगा, Q by 2 2x plus क्या होगा भाई, 2x plus Q minus 1 y equal to B। So Q को आप इधर भेज दो, क्योंकि b upon Q कहा है, तो Q को आप इधर भेज दो, तो 1/2 2x plus Q minus 1 y equal to b upon Q। This is the equation second. ठीक है, and then third equation, you have to find out the third equation. So S R, this is the third equation, R पदों का योग। ठीक है, तो S R equal to क्या हो जाएगा, आप देखें C है क्रमशः दिया हुआ ना A B C, तो ये C है, योग C है, तो यहां पर 1/2 यानी कि R by 2 2x plus R minus 1 y equal to C। Now next term आप लिखोगे 1/2 2x plus r minus 1 y equal to C upon R। आपने क्या किया, r को दूसरे तरफ भेज दिया। Similarly same condition as a first, second and third equation. ठीक है, तो आप देखो यहां पर हमें इस क्वेश्चन में a upon b की वैल्यू मिल गया है, a upon p की वैल्यू, b upon q की वैल्यू मिल गया है एंड c upon r की वैल्यू मिल गया है। Let us see that what is the question. चलिए हम देखते हैं क्वेश्चन क्या है। तो क्वेश्चन क्या है, यह कह रहा है कि a upon p q minus r plus b upon q r minus p plus c upon r p minus q equal to 0 होना चाहिए। ठीक है, तो हम क्या करते हैं, LHS को ले लेते हैं और उसको 0 के इक्वल प्रूफ करेंगे। ठीक है, see that what is the LHS, a upon p q minus r plus b upon q r minus p plus c upon r p minus q। ठीक है, अब जरा ध्यान दीजिए, in place of a upon p you can put the value of a upon p from equation 1। Equation 1 से आप वैल्यू पुट कर सकते हो a upon p का। And what is the value of a upon p? 1 by 2 2x plus p minus 1 y q minus r। Okay, now this step will be a long step। ठीक है, यह क्या होगा, ये लंबा स्टेप होगा, but it is not a tough और not a difficult, यह कठिन नहीं होगा। आपको केवल वैल्यू पुट करना है b upon q का, that will be 1 by 2 2x and plus q minus 1 y and r minus p। See that, यहां देखिए आप 1 by 2 b upon q की वैल्यू यही है 2x plus q minus 1 y हमने पुट कर दिया, r minus p वहीं का वहीं मल्टीप्लाई रहेगा। Now the last one is the c upon r. Value of c upon r is 1 by 2 2x plus r minus 1 y and this multiply by p minus q। Okay, now अब देखते हैं क्या कर सकते हैं। 1 by 2 सभी पदों में 1 by 2 1 by 2 1 by 2 present है, तो let us common 1 by 2 from the each terms। चलिए हम कॉमन कर लेते हैं 1 by 2 को सभी पदों में से, और यहाँ q minus are multiply होगा इसमें, तो 2r q minus r plus p minus, यानी कि p minus 1 q minus r, तो q minus r p minus 1 and y, ये हो जाएगा। थोड़ा और क्लियर लिख लो इसे, और यहाँ पर ये यहाँ तक मल्टीप्लाई हो गया। 1 by 2 already common from each term, यह कॉमन है सभी पदों में से। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर 2x से मल्टीप्लाई होगा, 2x r minus p plus r minus p q minus 1 y, यहां पर भी पूरा मल्टीप्लाई हो गया, एंड प्लस यहां पर p minus Q से मल्टीप्लाई होगा, 2x p minus q and p minus q से भी मल्टीप्लाई होगा p minus q r minus 1 y। अब देखिए यहाँ पर सभी जो है आप मल्टीप्लाई कर लिए हो इन दोनों, इसको इन दोनों टर्म में, r minus P को x और q minus 1 वाले टर्म में, और p minus Q को भी 2x और r minus 1 वाले टर्म में आपने मल्टीप्लाई कर लिया है। ठीक, अब आगे बढ़ते हैं हम, और जितनी x quantity है सबको एक पास जो है लाओ और x को कॉमन कर लो। ठीक, बहुत ही इजी कैलकुलेशन। आप क्या होगा 1/2, आप ध्यान दो 2x common कर लो और जितने हैं उनको लिख लो, तो कर्ली ब्रेसेस में कर लो। ठीक, कर्ली ब्रेसेस यानी कि मझोला ब्रैकेट जिसे कहते हैं उसमें लिख लो। तो ये q minus r plus r minus p plus क्या हो जाएगा p minus Q, और ब्रैकेट खोलोगे सबके सब कट जाएंगे। ठीक है, यहां से x का देखिए कहाँ कहाँ पर है, x यहाँ पर है, x वाला पॉइंट यहाँ पर है, यहाँ पर है टर्म, तो यहाँ पर 2x common, 2x common हो गया, तो q minus r, r minus p और p minus Q यहाँ पर आ गया। अब जरा देखिए कौन सा y के साथ है, तो y के साथ कौन कौन है, q minus r, r p minus 1, q minus r, q minus r, p minus 1, y को भी कॉमन कर लो। ठीक है, फिर r minus p, q minus 1 और फिर p minus q r minus 1 यहां कॉमन हो गया, और पूरा y तीनों में से कॉमन हो गया। ठीक है, अब चलिए इसे कैलकुलेट करते हैं। 1/2 2x, यहां से क्या हो जाएगा q minus are, तो q minus are सब ब्रैकेट खोल दीजिए। ब्रैकेट खोलने पर यहाँ पर कोई चेंजिंग नहीं होगा क्योंकि आगे सभी साइन जो है प्लस में है। यहाँ पर ये खुल गया ब्रैकेट, आप देख रहे होंगे सब कट जाएंगे, जीरो हो जाएगा, यानी कि विद इन the second ये कैलकुलेट हो गया। अब यहाँ पर देखिए आप, जब आप इनके ब्रैकेट को खोलेंगे तो ये मल्टीप्लाई होंगे पहले। ठीक है, तो यहाँ पर क्या होगा, q p से मल्टीप्लाई हो गया, p q minus p r से मल्टीप्लाई होगा पी आर, ठीक है, -1 q से मल्टीप्लाई होगा -q, और -1 माइनस are से मल्टीप्लाई होगा plus r, -1 into minus r plus r, यानी कि इस मल्टीप्लीकेशन को आपने लिख दिया 2 2 4, 4 पद होने चाहिए। देखिए 1 2 3 4, 4 पद हो गया। फिर इनको भी कैलकुलेट कीजिए आप, R into Q Q R, R into यानी P into Q minus P है प्लस क्यू है तो minus P Q, and -1 into R minus R, -1 into minus P plus P। इनके भी चार पद होने चाहिए, बाइनोमियल है, दो पद यहाँ दो पद यहाँ, दोनों मल्टीप्लाई हुए चार होने चाहिए, 1 2 3 4 हो गया। नेक्स्ट आप देखें यहाँ पर ये भी मल्टीप्लाई होंगे, P into R P R plus में Q into R minus Q R minus में हो गया, -1 से मल्टीप्लाई कीजिए, ये R से मल्टीप्लाई हो गया, -1 से minus P and minus minus plus Q, ठीक, ये हो गया। और ये सब y से मल्टीप्लाई है, y को बाहर ही रखिए, x को बाहर ही रखिए। अब चलिए इसको कट करते हैं, कौन किसके इक्वल है इसको देख लेते हैं और कट करते हैं। Q Q से कट हो जाएगा यानी कैंसिल, R R से कैंसिल, प्लस माइनस में है P, P से कैंसिल होगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर सर्च करते हैं कौन किससे कैंसिल हो सकता है, क्योंकि यहाँ का पूरा कैंसिल हो गया यानी कि यहाँ पर आ गया 0, 2x into 0। यहाँ पर कौन कैंसिल हो रहा है, PQ से PQ plus minus में है, PR से PR plus minus में है, और QR से QR plus minus में कैंसिल। अब जरा देखें Q से Q cancel plus में और माइनस में यहाँ पर कैंसिल, R से आपने R को कैंसिल किया और P से आपने लास्ट P को कैंसिल किया, सब कट गए, ठीक है। ऐसे सिचुएशन बहुत जो है अच्छा ये लगता है कि आपने सभी कंप्लीट कैलकुलेशन किया और सब कट के फाइनली 0 आ रहे हैं। तो 1/2 2x 2x into 0 plus ये भी पूरा कैंसिल होकर 0 आ रहा है, 0 इंटू वाई। अगर 0 किसी चीज में मल्टीप्लाई होता है तो क्या होता है, 0 होता है, तो प्रोडक्ट क्या हो जाएगा 0, यानी कि क्या होगा 0 प्लस 0, 0 प्लस 0 मतलब क्या हुआ 0, 1/2 इंटू 0, और जो कि वैल्यू क्या आ गया 0, ठीक है। यानी कि आपने LHS लिया था और आप सॉल्व किए और जो कि वैल्यू 0 आया, और 0 किसकी वैल्यू है RHS की, यानी कि ये LHS बराबर क्या हो गया RHS, ये आ गया, और इस तरह से यह प्रूव्ड हो गया। तो देखिए ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, काफी अच्छा क्वेश्चन है और आपने इसे प्रूफ कर लिया, ठीक है। बस आपको ध्यान देना है कि प्रथम पद हम x मानेंगे और सर्वांतर y। आप इसके जगह पर कोई और भी पद ले सकते हैं, कैपिटल ए कैपिटल डी भी कर सकते हैं इसे, लेकिन इसके तीनों इक्वेशन इस तरह से निकालने हैं सम के, और उसके बाद आप इसमें पुट कर दोगे। इसमें यानी कि वैल्यू रखने के बाद आप x के क्वांटिटी यानी कि x के पदों को अलग कर लोगे, y के पद एक साथ ले लोगे, उसके बाद कैलकुलेट करोगे आप x के जो कोएफिशिएंट होंगे वो 0 आएंगे और y के कोएफिशिएंट भी कट के 0 आएंगे। अतः 0 इंटू 2x और 0 इंटू y 0 होगा। उसके बाद 0 ऐड करोगे 0 होगा और 0 में 1/2 का मल्टीप्लाई करोगे 0 होगा। इस तरह से ये क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। आज के लिए इतना ही, ठीक है, मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में। धन्यवाद।